सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। जैसे कि आप सभी को पता है कि आज तेईस तारीख से एग्जाम फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं मुख्य परीक्षा के, रेगुलर स्टूडेंट, एक्स स्टूडेंट और प्राइवेट स्टूडेंट। आपको ये भी पता है कि इस बार सभी के एक साथ ही शुरू हुए हैं, प्राइवेट के, रेगुलर, एक्स स्टूडेंट, एमए प्रवेश, एमए फाइनल और यूजी, सबके। मतलब हमेशा ये होता था कि बाद में आते थे दस पंद्रह दिन, लेकिन इस बार सभी सभी क्लासों के एक साथ ही चालू कर दिए गए। तो आप जिस पोर्टल से ऑनलाइन कर रहे हो उसके ऊपर कुछ नोटिफिकेशन डाला है राज शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने, उसको कोई ध्यान नहीं देगा, डायरेक्ट आप फॉर्म भरोगे, लेकिन उसके ऊपर क्या लिखा है वो आप मैं बता देता हूँ। और ये स्पेशली सुझाव दिया भी गया है हमें कि आप स्टूडेंट को पहले से बता दें। पहला सुझाव ये है कि अगर कोई स्टूडेंट फॉर्म भर रहा है और बाय मिस्टेक सर्वर की वजह से अगर उसकी फोटो साइन नहीं आ रही है, फोटो साइन नहीं आ रही है और पेमेंट हो गया, फॉर्म भर गया, प्रिंट आउट बाहर आ गया, फिर अब उसको टेंशन हो गई कि मेरी फोटो साइन नहीं आई, तो ऐसा स्टूडेंट पोर्टल पे सूचना डाल रखी है कि इस पे ईमेल आईडी एक हेल्पलाइन PDUSU, इस पे आप अपनी फोटो और साइन भेज सकते हैं और उसके बाद चौबीस घंटे बाद ये अपडेट हो जाएगा, तो आप प्रिंट आउट निकाल के उसको जमा करा सकते हैं। तो टेंशन लेने की बात नहीं है। पहला पॉइंट इन्होंने ये बताया है। दूसरा पॉइंट इन्होंने ये बताया कि जिन छात्रों का पेमेंट बैंक खाते से कट गया लेकिन शुल्क जो है सर्वर की वजह से फंस गया, मतलब आपका पेमेंट भी कट गया और आपका फॉर्म भी नहीं भरा गया और वो फॉर्म पेंडिंग रह गया। अब आपको टेंशन ये हो गई कि आप कहोगी मित्र वालों की भाई मेरा फॉर्म भी रह गया और मेरे पैसे भी कट गए, अब मैं क्या करूं। तो ऐसे स्टूडेंट्स घबराएं नहीं, आपको दो दिन का समय दिया जाता है। दो दिन बाद आप अपने फॉर्म की स्टेटस चेक करें, फॉर्म की स्टेटस चेक करें, वहां पे आपके अगर पेमेंट कट गया तो वहां पे आपका फॉर्म से मतलब सीन कर दिया जाएगा। वहां से आप फॉर्म नंबर लेके और डेट ऑफ बर्थ लगा के अपना फॉर्म निकाल सकते हैं। आपको दोबारा पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपको 48 घंटे वेट करना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट इसमें, जिन स्टूडेंट्स ने अभी अभी जिन स्टूडेंट ने सप्लीमेंट्री के लिए आवेदन किया था उनके एग्जाम फॉर्म उनके सप्लीमेंट्री एग्जाम चल रही है, अगर वो फेल हो जाते हैं या पास हो जाते हैं तो उनके फॉर्म विश्वविद्यालय के अगले आदेश के बाद ऑनलाइन भरे जाएंगे। तो आप ये टेंशन मत लीजिए कि मैंने अभी सप्लीमेंट्री एग्जाम दिए, मेरा रिजल्ट आया नहीं है और फॉर्म की डेट चली जाएगी तो मैं क्या करूंगा। आपके लिए नया आदेश आएगा, उसमें आपकी लेट फीस वगैरह कुछ नहीं लगेगी, आपको वही जो समय इनको दिया जा रहा है वो आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो आप ये टेंशन भी फ्री रहें। चौथा पॉइंट ये है कि जिन स्टूडेंटों ने अभी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है, किसी के ड्यू चल रहे हैं और जैसे अपन एग्जाम फॉर्म भरते हैं, रोल नंबर लगाते हैं तो एग्जाम फॉर्म ओपन होता है। अब एग्जाम फॉर्म ओपन हो गया और उसमें अगर आपकी कोई डिटेल्स गलत आ रही है कि जैसे मान लीजिए आपका ड्यू पेपर चल रहा है और उसमें शो नहीं कर रहा है, तो आप ये मत सोचिए, वहां पे फ्रेश फॉर्म की सुविधा दे रखी है, हर क्लास के आ, मतलब ऑप्शन में दे रखा है फ्रेश फॉर्म, तो आप फ्रेश फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। अगर नहीं आ रही है तो आप रेगुलर वैसे जैसे भरते आए वैसे ही भरिए। जैसे फर्स्ट ईयर के हैं तो वो सेकंड ईयर सेकंड ईयर में भर रहे हैं तो आप फर्स्ट ईयर के रोल नंबर लगा के भरिए। बाकी जो फ्रेश स्टूडेंट है वो अपना फर्स्ट ईयर में आए हैं तो वो फ्रेश ही भरेंगे। बाकी सबके फॉर्म चल गए हैं। किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो आप इसमें देखिए। और फ्रेश इतना मैं बताना चाहूंगा कि आप कोई भी फॉर्म अप्लाई कर रहे हो किसी भी क्लास का, प्राइवेट रेगुलर एक्स स्टूडेंट का, तो आप पेमेंट करने से पहले जरूर चेक कर लेना। पेमेंट करने से पहले अगर आपने कोई गड़बड़ी पकड़ ली, आपने गड़बड़ी सुधार ली या कोई गलती सुधार ली तो ठीक है। अगर पेमेंट होने के बाद अगर आप देखते हो तो वो संशोधन नहीं होगा, वो आपका दोबारा ही फॉर्म अप्लाई होगा। हाँ, रेगुलर स्टूडेंट है उनके संशोधन हो सकता है, आप अपनी कॉलेज से संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे को कमेंट कीजिए, मैं आपको समाधान बताऊंगा। बाकी जय हिंद, जय भारत।